हेलो दोस्तों, आपके अपने channel Hindi2teach4u में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप Windows 7 user हैं तो आपको bootmgr is compressed का एरर कभी ना कभी जरूर देखने को मिलता होगा। दोस्तों, bootmgr is compressed error बहुत से रीजन की वजह से आता है, जिसमें सबसे मेन रीजन है कि bootmgr फाइल जो कि विंडोज की बूटेबल ड्राइव में यानी हमारे विंडोज की सी ड्राइव में रहती है, अगर bootmgr फाइल कंप्रेस्ड हो जाती है या बूटेबल ड्राइव कंप्रेस्ड हो जाती है तो जब आप आपके कंप्यूटर लैपटॉप को ऑन करेंगे तो वहाँ आपको bootmgr is compressed press control alt delete का एरर शो होता है। तो दोस्तों, bootmgr is compressed error को कैसे सॉल्व करते हैं इस video में हम आपको पूरी डिटेल से बताएंगे। दोस्तों, अगर आपके system में भी bootmgr is compressed का एरर शो हो रहा है तो फिर यह video आप बिना स्किप किए लास्ट तक देखें। तो चलिए हम video को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर भी प्रेस करें, जिससे हम जो भी video अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और हमारे video को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। दोस्तों, इससे पहले हमने bootmgr is missing error क्या होता है और इसे कैसे सॉल्व करते हैं इसके ऊपर हमारे YouTube चैनल पर video अपलोड किया था। अगर आपने हमारा ये video नहीं देखा है तो आप ऊपर आई के बटन पर क्लिक करके हमारा ये video देख सकते हैं, या आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर क्लिक करके भी इस video को देख सकते हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ पर system को ऑन कर रहे हैं। तो system को ऑन करने पर bootmgr is compressed press control alt delete का एरर मैसेज शो हो रहा है। दोस्तों, इस एरर मैसेज को सॉल्व करने के लिए आपको Windows 7 की बूटेबल पेन ड्राइव या बूटेबल सीडी डीवीडी की जरूरत पड़ेगी, तभी आप इस एरर को सॉल्व कर पाएंगे। दोस्तों, अगर आपको पता नहीं है कि विंडोज़ की बूटेबल पेन ड्राइव या सीडी डीवीडी कैसे बनाते हैं तो आप हमारा bootmgr is Missing वाला video देख सकते हैं। उस video में हमने पेन ड्राइव बूटेबल करना भी बताया है। तो दोस्तों, पेन ड्राइव या सीडी डीवीडी को बूटेबल बनाने के बाद पेन ड्राइव को उस system में इंसर्ट करें जिसमें आपको bootmgr is compressed का एरर शो हो रहा है। इसके बाद system को ऑन करें और system को ऑन करने के बाद बूट मेन्यू को ओपन करें। दोस्तों, अगर आप Lenovo, Asus, HP, Dell, Compaq, Acer के कंप्यूटर लैपटॉप यूज कर रहे हैं तो बूट मेन्यू को ओपन करने के लिए आप इन कीज का यूज करके बूट मेन्यू को ओपन कर सकते हैं, जैसा कि आपको इमेज में शो हो रहा है। या अगर आप अदर ब्रांड के system यूज कर रहे हैं तो बूट मेन्यू को ओपन करने के लिए F11 या F12 की का यूज़ करके बूट मेन्यू को ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ पर HP का system यूज़ कर रहे हैं तो बूट मेन्यू को ओपन करने के लिए हम F9 की को प्रेस करेंगे, जिससे बूट मेन्यू ओपन हो जाएगा। इसके बाद अगर आपने विंडोज़ की सेटअप फाइल को पेन ड्राइव में बूट किया है तो आप पेन ड्राइव को सिलेक्ट करें और अगर आपने विंडोज़ की ISO setup file को CD या DVD में बूट किया है तो आप यहाँ से CD DVD को सिलेक्ट करें। दोस्तों, हमने विंडोज़ की ISO setup file को पेन ड्राइव में बूट किया है तो हम कीबोर्ड से एरो की को प्रेस करके पेन ड्राइव को सिलेक्ट करते हैं और इंटर प्रेस करते हैं, जिससे पेन ड्राइव बूट होना स्टार्ट हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर पेन ड्राइव बूट होना स्टार्ट हो चुकी है। अब इसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट करते हुए नेक्स्ट पर क्लिक करें और कीबोर्ड से शिफ्ट की के साथ F10 की को प्रेस करें, जिससे कमांड प्रॉम्प्ट की विंडो ओपन होगी। दोस्तों, आपको यहाँ पर bootmgr file को अनकम्प्रेस्ड करने के लिए कॉम्पैक्ट कमांड को रन करना होगा और कॉम्पैक्ट कमांड से आपको चेक करना होगा कि compact command boot MGR file को अनकम्प्रेस्ड कर पाती है या नहीं। दोस्तों, कॉम्पैक्ट कमांड बेसिकली किसी भी फाइल या फोल्डर को कंप्रेस्ड और अनकम्प्रेस्ड करने का काम करती है। तो आप सबसे पहले सी कॉलन टाइप करके इंटर प्रेस करें, क्योंकि सी ड्राइव में विंडोज इंस्टॉल होता है। दोस्तों, अगर आपके system में विंडोज किसी और ड्राइव में इंस्टॉल है तो उस ड्राइव लेटर को यहाँ पर टाइप करके इंटर प्रेस करें, जिससे वह ड्राइव सिलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद कॉम्पैक्ट कमांड को रन करेंगे, कॉम्पैक्ट स्पेस स्लैश यू. दोस्तों, यहाँ पर यू का मतलब अनकम्प्रेस्ड होता है। इसके बाद स्पेस देकर C colon back slash boot M G R type करेंगे, क्योंकि हमारा विंडोज सी ड्राइव में इंस्टॉल है, और फिर इंटर प्रेस करेंगे। दोस्तों, यहाँ पर कॉम्पैक्ट कमांड रन नहीं हो रही है, क्योंकि दोस्तों Windows 7 में कॉम्पैक्ट कमांड रन नहीं होती है। अगर आप विंडोज 10 में कॉम्पैक्ट कमांड से bootmgr file को अनकम्प्रेस्ड करेंगे तो यह कमांड रन हो जाएगी, लेकिन Windows 7 में यह कमांड रन नहीं होती है। अगर आपके system में भी कॉम्पैक्ट कमांड रन नहीं होती है तो फिर आप सेकंड वाली स्टेप्स को फॉलो करें। इसके लिए कमांड प्रॉम्प्ट में नोटपैड टाइप करें और इंटर प्रेस करें, जिससे नोटपैड ओपन हो जाएगा। अब फाइल मेन्यू पर क्लिक करें और ओपन पर क्लिक करें। इसके बाद कंप्यूटर पर क्लिक करें और यहाँ से आपकी विंडोज़ की ड्राइव को सिलेक्ट करें। जैसे हमारे विंडोज़ की ड्राइव सी है तो हम यहाँ पर सी ड्राइव को सिलेक्ट करके ओपन पर क्लिक करते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर फाइल्स ऑफ टाइप में ऑल फाइल्स को सिलेक्ट करना है, जिससे यहाँ पर विंडोज़ की bootmgr file show होगी। तो इस फाइल पर अब राइट क्लिक करें और प्रॉपर्टीज पर क्लिक करें। इसके बाद जनरल टैब में एडवांस का ऑप्शन शो होगा, इस पर क्लिक करें, जिससे एडवांस एट्रीब्यूट्स की विंडो ओपन होगी। दोस्तों, यहाँ पर आपको compress content to save disk space यह ऑप्शन में अगर चेक बॉक्स में चेक लगा होता है तो इसे आप अनचेक करें और ओके पर क्लिक करें, जिससे bootmgr फाइल कंप्रेस से दोबारा अनकंप्रेस हो जाएगी। इसके बाद अप्लाई पर क्लिक करें और ओके पर क्लिक करें। अब ओपन विंडो को क्लोज करें और नोटपैड को क्लोज करें। इसके बाद कमांड प्रॉम्प्ट को भी क्लोज करें और आपके system को रीस्टार्ट करें और चेक करें कि आपके system में bootmgr is compressed error solve हुआ है या नहीं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारे system में bootmgr is compressed का एरर मैसेज सॉल्व हो चुका है और हमारा system ऑन हो चुका है। तो दोस्तों, इस तरह आप system को बिना फॉर्मेट किए bootmgr is compressed error को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको यह video से कुछ नया सीखने को मिला हो तो अभी हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे video को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और हमारे instagram page को फॉलो करें।